फ्रेंड्स, आइए अब हम देखते हैं कि आखिरकार जो गौतम बुद्ध हैं, तो प्रिंस सिद्धार्थ, राजकुमार सिद्धार्थ थे वो, तो आखिरकार वो क्यों ये डिसाइड करते हैं कि उनको अब एक धर्म गुरु बनना है या फिर एक सन्यासी बनना है, ये क्यों डिसाइड करते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। फ्रेंड्स, उनके जीवन में एक घटना हुई जिसको फोर ग्रेट साइट्स बोला जाता है। फोर ग्रेट साइट्स बोला जाता है। ये जो फोर ग्रेट साइट्स है, यहाँ पर इस घटना के बाद महात्मा गौतम बुद्ध का जीवन से मोह भंग हो जाता है। तो क्या है वो फोर ग्रेट साइट्स? पहली बार वो देखते हैं एक बीमार आदमी को, फिर वो देखते हैं एक बूढ़े आदमी को देखते हैं, फिर वो एक मृत व्यक्ति को देखते हैं, फिर वो देखते हैं एक सन्यासी को। ये जब चार चीजें वो देखते हैं तब उनके मन में ये विचार आता है कि संसार कितना दुख से भरा हुआ है, दुख से भरा हुआ संसार है और इस दुख से बचने का कोई रास्ता नहीं है। तो फिर आखिरकार सत्य क्या है जीवन का? भौतिक सुखों का आनंद कब तक लिया जाए जब आपको इन सब फेजेस से हर इंसान को गुजरना ही है। ये जब विचार उनके मन में आता है तो फिर वो जीवन के बारे में और जीवन के रहस्य के बारे में सोचना चालू करते हैं और वहाँ पर वो निर्णय लेते हैं सन्यासी से इंस्पायर होके कि वो अब घर को अपने त्याग देंगे, अपने परिवार को त्याग देंगे और एक सन्यासी की तरह जीवन व्यतीत करेंगे। छह साल जब वो तपस्या करते हैं, संघर्ष करते हैं, उसके बाद मध्यम मार्ग की Philosophy या निर्वाण उनको प्राप्त होता है। यहाँ पर उन्होंने अपनी जो Philosophy है उसको बहुत आसान भाषा में समझाया है, पहले उसको देख लेते हैं। उन्होंने बोला फोर नोबल ट्रुथ के बारे में, चार आर्य सत्य, इसको हम देखते हैं। पहला सत्य उनका कहना था कि संसार दुखों से भरा हुआ है, world is full of sorrow. तृष्णा दुख का कारण है, desire is the root cause of sorrow. फिर उनका कहना था कि कामनाओं पर विजय से दुख का निवारण हो सकता है। If you can eliminate your desires, you can control, you can eliminate your sorrows. और कैसे करा जाए, किस तरह से दुखों पर विजय पाया जाए, कैसे अपने डिजायर्स को एलिमिनेट किया जाए, तो उसके लिए उन्होंने मार्ग दिया, अष्टांगिका मार्ग, जिसको हम मध्यम मार्ग कहते हैं। तो ये सिंपल बातें हैं जिसको हम आज भी समझ सकते हैं, आज भी इसको फॉलो कर सकते हैं। तो अष्टांगिका मार्ग को हम देख लेते हैं, मध्यम मार्ग। यहाँ पर सबसे पहली बात की राइट अंडरस्टैंडिंग की, चीज़ों को सबसे पहले समझना चालू करें। फिर यहाँ पर आपके विचार सच सच्चे होने चाहिए, सही होने चाहिए। आपकी भाषा, आपके कर्म, आपके लाइवलीहुड, जीविका, आपके प्रयास, आपकी मेमोरी, बुद्धि और आपकी कंसंट्रेशन, ये हर चीज़ जब सही डायरेक्शन में जाएगी तो ऑटोमेटिकली आप सही डायरेक्शन में जाएंगे। सबसे ज़्यादा जोर दिया गया था राइट अंडरस्टैंडिंग पर, क्योंकि राइट अंडरस्टैंडिंग होगी तो थॉट्स अपने आप सही आएंगे, थॉट्स सही आएंगे तो आप बोलेंगे अच्छा, बोलेंगे अच्छा, सोचेंगे अच्छा, तो एक्शंस अपने आप अच्छे होंगे, अच्छे एक्शन से ही आप अच्छी जीविका लेके आएंगे, सही एफर्ट्स करेंगे, फिर जब आप सही जीविका के अंदर एफर्ट्स आपके जो है सही डायरेक्शन में जाएंगे, बुद्धि राइट डायरेक्शन में काम करेगी और राइट कंसंट्रेशन, राइट ध्यान आएगा। तो इस तरह से चीज़ें लिंक की गई और अंडरस्टैंडिंग पर सबसे ज़्यादा जोर दिया गया था।
आइए इसको और अच्छे से समझते हैं कि आखिरकार कॉन्सेप्ट जो निर्वाण है, निर्वाण कैसे मिलेगा, इसको और अच्छे से भी समझाया गया है, इसको भी समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात की गई कि आपको सबसे पहले अपनी अज्ञानता जो है उसको ओवरकम करना पड़ेगा, इग्नोरेंस को, इग्नोरेंस को, अज्ञानता को ओवरकम करना पड़ेगा, तभी आप जो रियलिटी है, प्रकृति की जो रियलिटी है, उसको समझ पाएंगे। उसको समझने के लिए आपको अपनी अज्ञानता को ओवरकम करना पड़ेगा, उससे ऊपर आना पड़ेगा तभी। और जब आप अपनी अज्ञानता से ऊपर आ जाते हैं, रियलिटी को समझ लेते हैं, तो अपने आप, अपने आप को आप लिबरेटेड पाएंगे दुखों से, और जो साइकिल है बर्थ रीबर्थ की, उससे आप मुक्त हो जाएंगे। तो ये कैसे करें, इसको, इसको करने के लिए भी एक प्रोसेस बताई गई। सबसे पहले आप अपने आप को जानने की कोशिश करें और दुनिया को समझने की कोशिश करें। तो गौतम बुद्ध जी ने यहाँ पर जो अस्तित्व है, किस तरह से दुनिया के अस्तित्व को समझा जाए, उसके लिए तीन बेसिक चीज़ें बताई। उनका यहाँ पर कहना था कि हर चीज़ क्या है, क्षण भर है, यानी कि हर चीज़ लगातार चेंज होती रहती है, क्षण भंगुरता, ट्रांसिएंट है हर चीज़। फ्रेंड्स, ये जो वर्ड्स हैं ये पाली वर्ड्स हैं, पाली लैंग्वेज उस समय काफ़ी पॉपुलर थी, इसका भी एक इम्पैक्ट पड़ा। तो ये उनका क्या कहना था, अनेका का मतलब ये है कि हर चीज़ ट्रांजिटरी है, लगातार चेंज हो रही है, क्षण भर में हर चीज़ बदलती है। दुख, सौरो, ये व्याप्त है पूरी दुनिया में, आप हर जगह दुख को देख सकते हैं। और उसके बाद उन्होंने बात की कि जब हर जगह पेन है और हर जगह चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो सोल या फिर कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है। बेसिकली कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, सोल नहीं है। स्मृतिहीनता की बात करी, नो सोल की बात करी, नो सेल्फ की बात करी, क्योंकि हर चीज़ चेंज हो रही है। अनिका को कॉन्सेप्ट ऑफ इम्परमानेंस भी कहा जाता है, क्योंकि कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, इसलिए इसको कॉन्सेप्ट ऑफ इम्परमानेंस भी कहा जाता है। अब बात आती है इस दुनिया को इस तरह से देखना है, जो जीवित लोग हैं उनके साथ तो ये तीनों चीज़ें होंगी, मगर जो अजीव हैं दुनिया में उनके साथ ये दोनों चीज़ें होंगी, वो चेंज होंगे और उनके अंदर भी सोल नहीं होगी, दुख नहीं होगा अजीवों को, मगर जो जीव हैं उनको दुख भी होगा। इस तरह से उन्होंने एग्जिस्टेंस, अस्तित्व को समझाया। अब बात आती है कि मनुष्य पर एक ऐसी चीज़ें फॉलो होती हैं। तो उनका कहना था कि जो मनुष्य है वो पांच चीज़ों से बना है। स्कंध, पांच ग्रुप है यहाँ पर, फाइव का ग्रुप है। क्या है वो ग्रुप? ये वर्ड्स फिर पाली वर्ड्स हैं। तो रूप, फिजिकल फॉर्म की बात की यहाँ। फिर बात की परसेप्शन की, आप जिस नज़रिए से चीज़ों को देखते हैं, जो धारणाओं से चीज़ों को देखते हैं, वो भी आपका जो आइडेंटिटी है उसको डिफाइन करता है। फिर सेंसेशंस, उत्तेजना, आपके मन की उत्तेजना, सेंसेशंस डिफाइन करते हैं आपको। आपकी चेतना।
कॉन्शियसनेस, ये डिफाइन करती है आपको। फिर फाइनली आपके संस्कार या फिर व्यवहार। इस तरह से कोई भी मनुष्य को डिफाइन किया जा सकता है। और ये पांच चीज़ें जो हैं ये भी लगातार चेंज होती हैं, ये भी क्या रहती हैं, ट्रांजिशन में रहती हैं। तो कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, हर चीज़ लगातार चेंज हो रही है, इसलिए सोल के कॉन्सेप्ट को इस तरह से रिजेक्ट किया गया। इस तरह से इंसान को समझाया गया और पूरी प्रकृति को समझाया गया। तो अब बात आती है, जब ये अंडरस्टैंडिंग आपके पास आएगी तो आप समझेंगे कि जो हर प्रत्येक प्रभाव का कारण होता है, एवरी इफेक्ट is caused, जो भी हो रहा है वो उसके पीछे कुछ ना कुछ कारण है और प्रत्येक कारण का कुछ ना कुछ प्रभाव होता है। तो ये जो साइकिल है कॉज एंड इफेक्ट की, इसकी वजह से ही लगातार कर्म होते रहते हैं और जो साइकिल ऑफ कर्मा है, लॉ ऑफ कर्मा है, वो इस तरह से काम करता है। इससे ही मुक्ति पानी है तभी आप निर्वाण को प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए भी उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट Philosophy दी, जहां पर बारह तत्वों को, बारह चीजों को आइडेंटिफाई किया गया जो कॉज एंड इफेक्ट या फिर कारण और प्रभाव जिस तरह से फॉलो होता है, उसको बोला जाता है पतिच्छत्रा समुपदा। पतिच्छत समुपदा, ये Philosophy दी, ये कॉन्सेप्ट दिया। कौन सी वो बारह चीजें हैं? तो बहुत सिंपल चीजें हैं, अज्ञानता, आपके संस्कार, चेतना इंसान की, उसकी जो फिजिकल साइकोलॉजिकल फॉर्म है, फिजिकल के अलावा साइकोलॉजिकली आप क्या सोचते हैं उसके बारे में बात की, स्पर्श, सेंस ऑर्गन्स को टच करके देखना, उससे जो फीलिंग आती है, सेंसेशन, वेदना, यहाँ पर जो अच्छी चीजें लगती हैं उससे इंसान अटैच होता चला जाता है, उसको बार बार करना चाहता है। तो तृष्णा और उपदान, फिर पैदा होने का भाव, रिबर्थ का भाव, ओल्ड एज का भाव और फाइनली मरण का भाव, ये सब चीजें अटैच करके रखती हैं और कर्म चलते रहते हैं और साइकिल ऑफ बर्थ और रिबर्थ चलती रहती है, कॉज एंड इफेक्ट कंटिन्यू होता है। तो इसको किस तरह से तोड़ा जाए, तो यहाँ पर सबसे पहले ये कहना था कि आपको सबसे पहले तो जो मॉरलिटीज है, नैतिकता है, बेसिकली अष्टांगिक मार्ग को समझना पड़ेगा और उसको प्रैक्टिस में लाना पड़ेगा। उसको जब आप प्रैक्टिस में लाएंगे तो आप ऑटोमेटिकली राइट कंसंट्रेशन, एकाग्रता और समाधि मेडिटेशन की तरफ बढ़ेंगे। पहले इसको प्रैक्टिस में लाइए, फिर आप अपने आप समाधि की तरफ आपका रुझान जाएगा। और जब आप राइट समाधि करेंगे कुछ समय तक, तो अल्टीमेटली आपके पास एक इंसाइट आएगी, इंसाइट यानी कि अंतर्दृष्टि आएगी। और ये अंतर्दृष्टि जब आ जाएगी तो आप जो नेचर है रियलिटी का उसको समझ जाएंगे और दुखों से और रिबर्थ की साइकिल से मुक्त हो जाएंगे। बेसिकली आपको निर्वाण प्राप्त हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट है निर्वाण का Buddhism के अंदर, जिसको हमने यहाँ पर समझा। कुछ यूनिक फिलोसफीज हमने देखी जो आपको बहुत कम बुक्स में देखने को मिलेगी। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चंस बहुत डीपली पूछे जा रहे हैं आजकल बौद्धिक धर्म के अंदर, इसलिए हमने उसको यहाँ पर इंक्लूड किया है। आंसर राइटिंग में भी आपको ये काम में आएंगे।